Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो, आज मैंने सोचा कि quick energy update में हम थोड़ी सी चेंजिंग लेकर आते हैं और सिक्स कार्ड्स आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए लिया करेंगे। बहुत क्विकली हम देखेंगे कि ओवरऑल एनर्जी आपके कनेक्शन की क्या है। सो, सबसे पहले हमारे पास है ट्रांसफॉर्मेशन, फिर है इनडिसाइसिव, वन साइडेड, कमिटमेंट, फिर है फियर्स और फिर है अनकंडीशनल लव। सो बहुत क्लियरली यहाँ पर मैसेजेस आ रहे हैं। आपके पर्सन में भी कंफ्यूज्ड हैं कि उन्होंने कमिटमेंट करनी है या नहीं। कमिटमेंट को लेकर ये इंसान कंफ्यूज नज़र आ रहे हैं। आपको लगता है कि सिचुएशन वन साइडेड है, प्यार में भी वन साइडेड है। आपके पर्सन कंफ्यूज इसलिए हैं because उनको फियर्स हैं, फियर ऑफ कमिटमेंट क्लियरली यहाँ पर नज़र आ रहा है, बट आप उनसे अनकंडीशनली प्यार करते हैं। मे बी आप में से कोई ऐसा भी है जो सिर्फ उनका दोस्त रहने को भी तैयार है, चाहे वो कमिटमेंट दें या ना दें, आप उनके दोस्त बन के रहने को भी तैयार हैं। किसी एक के लिए हो सकता है ये वाला मैसेज, सबके लिए नहीं था। बाकियों के लिए I really feel कि आप उनसे प्यार बहुत करते हैं अनकंडीशनल, बट आप चाहते हैं कि वो आपसे कमिट करें, लेकिन ये इंसान अभी डरते हैं कमिट करने से। हमारे पास है फोर ऑफ वॉन्ड्स, ये है अलेवन अलेवन कार्ड। फिर है हमारे पास five of cups, ace of wands, next is king of pentacles and bottom of the deck पर हमारे पास है six of pentacles. Okay, so I do feel कि ये जो फियर है आपके पर्सन के अंदर, ये पास्ट की वजह से है, क्योंकि हमारे पास फाइव ऑफ कप्स है। उनके पास्ट में उन्होंने किसी पर बिलीव किया था, किसी पर ट्रस्ट किया था, जहाँ पर उन्हें मे बी बहुत ज़्यादा एब्यूज़ किया गया, मे बी बहुत ज़्यादा यूज़ किया किसी ने उन्हें, और वो इसलिए डरते हैं अपना हंड्रेड परसेंट देने से। लेकिन ये इंसान आपके साथ ट्रू हैं with this king of pentacles. आपको पता है कि ये बड़ी कमिटेड uh, एनर्जी है, हस्बैंड वाइफ मटेरियल कार्ड है। ये इंसान आपके साथ बैलेंस इक्वल चलना चाहते हैं with this six of pentacles. Excuse me. So I feel कि ये जो फियर है, ये फियर असल में कमिटमेंट का नहीं है, ये फियर है कि दोबारा से नाकाम नहीं होना चाहते आपके पर्सन। ऐसा नहीं है कि वो उन्हें आप पर कोई डाउट है, उनके पास्ट एक्सपीरियंस की वजह से वो थोड़ा सा डरते हैं। और अगर उन्होंने आपको हर्ट किया है या आप आपकी ऑफ़र को ठुकराया, मे बी आपने कमिटमेंट का उनसे बोला और उन्होंने बोला कि वो रेडी नहीं है, उन्हें बहुत दुख है इस बात का कि उन्होंने आपको डिसअपॉइंट किया। सो बेसिकली ये इंसान ये सोचते हैं कि वो आपको डिसअपॉइंट नहीं करना चाहते हैं, और ये इंसान आपको किसी भी लम्हे कॉल करेंगे या टेक्स्ट करेंगे, आ, कहीं पर इनवाइट भी कर सकते हैं आपको। कुछ बड़ा एक्साइटेड आप लोगों के इस कनेक्शन में होने वाला है।
और ये इंसान आपसे कमिट करना चाहते हैं, ये इंसान आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं with this king of pentacles because मुझे ये भी फील हो रहा है कि ये इंसान कोई ऐसे इंसान नहीं है कि जो धोखा देते हों, जो प्ले करते हों, इस तरह के इंसान नहीं है। I really feel कि ये प्रैक्टिकल और ट्रू इंसान है, ऑनेस्ट इंसान है, जो भी कहेंगे ऑनेस्टली आपसे कहेंगे, आपके साथ रहना चाहते हो या ना रहना चाहते हो ऑनेस्टली आपसे कम्युनिकेट करेंगे। बट मुझे ज़रूर ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान इन्होंने इनसे आपने कमिटमेंट के हवाले से कोई बात कही थी या की थी जिस पर इन्होंने आपको कोई बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड नहीं किया था, जिसकी वजह से आप बहुत डिसअपॉइंट हुए और सैड हुए। लेकिन ये इंसान ये सोच रहे हैं कि वो आपको डिसअपॉइंट या हर्ट नहीं करना चाहते थे, वो अपनी बात सही अल्फाज में आप तक पहुंचा नहीं पाए, गलत अंदाज में उन्होंने आप तक पहुंचा दी, जिससे ये आपको महसूस हुआ कि वो शायद आपसे कभी कमिट करना ही नहीं चाहते और सिर्फ आपका टाइम वेस्ट कर रहे हैं। सो ये इंसान चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं बेसिकली। अगर उन्होंने आपको डिसअपॉइंट किया है या हर्ट किया है किसी ना किसी अंदाज में, ये इंसान उस चीज़ को आपके दिमाग से निकालना चाहते हैं और आपको बताना चाहते हैं कि ये वन साइडेड सिचुएशन नहीं है, वो भी इक्वली चलना चाहते हैं with the six of pentacles. ये वन साइडेड कार्ड नहीं है, ये ये दोनों तरफ से एफर्ट है, ये equal balance of give and take है। सो ये इंसान आपके साथ इक्वली चलना चाहते हैं, क्योंकि आपकी रीडिंग देखें क्लोज हो रही है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स पर। सो इसका इंडिकेशन ये है कि ये इंसान चलना चाहते हैं, इक्वली एफर्ट डालना चाहते हैं इस कनेक्शन में। उनको भी पसंद ये नहीं है कि आप ही एफर्ट करते रहें, आप ही चीज़ें करते रहें और वो कुछ ना करें। सो I really feel कि ये इंसान आपकी डिसअपॉइंटमेंट को ख़त्म करना चाहते हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.